हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कक्षा आठ विषय सामाजिक विज्ञान नागरिक शास्त्र सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन थर्ड के एनसीईआरटी की पाठ्य पुस्तक अध्याय आठ जन सुविधाएं के पाठ्य पुस्तक में जो प्रश्न पूछे गए हैं उनका हम सॉल्यूशन लेकर के आए हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है अभ्यास प्रश्न का, आपको ऐसा क्यों लगता है कि दुनिया में निजी जलापूर्ति के उदाहरण कम हैं? तो आंसर लिखेंगे, प्राइवेट कंपनियों का मुख्य लक्ष्य होता है कि अधिक से अधिक मुनाफा कमाए। पानी ऐसी चीज़ है जिसकी ज़रूरत गरीब अमीर हर व्यक्ति को होती है और लगभग एक समान होती है। कई देशों में प्राइवेट कंपनियों को पानी सप्लाई का काम दिया गया था। कुछ देशों में इसका ज़बरदस्त विरोध हुआ और सरकार को दोबारा यह काम अपने हाथों में लेना पड़ा। इसलिए दुनिया में निजी जलापूर्ति के उदाहरण कम हैं। अगला प्रश्न है, क्या आपको लगता है कि चेन्नई में सबको पानी की सुविधा उपलब्ध है और वे पानी का खर्च उठा सकते हैं? चर्चा करें। तो आंसर लिखेंगे, चेन्नई में पानी की सुविधा कम ही लोगों को उपलब्ध है। अमीर और रसूखदार लोग तो बड़े आराम से अपने लिए पानी का इंतजाम कर लेते हैं, लेकिन गरीब लोगों को पानी की कमी की परेशानी से जूझना पड़ता है। कुछ इलाकों में तो हालात इतने ख़राब हैं कि सप्ताह के चंद दिनों में ही पानी मिल जाता है। अगर नगर पालिका का टैंकर आता भी है तो उससे पानी लेने के लिए काफ़ी धक्का मुक्की करनी पड़ती है। अगला प्रश्न संख्या तीन है, किसानों द्वारा चेन्नई के जल व्यापारियों को पानी बेचने से स्थानीय लोगों पर क्या असर पड़ रहा है? क्या आपको लगता है कि स्थानीय लोग पानी के इस दोहन का विरोध कर सकते हैं? क्या सरकार इस बारे में कुछ कर सकती है? तो आंसर लिखेंगे, भूमि जल का दोहन होने से जल स्तर गिर जाएगा और फिर स्थानीय लोगों को भी पानी की कमी होने लगेगी। पानी का हर किसी पर अधिकार है, इसलिए स्थानीय लोग भूमिगत पानी के इस दोहन का विरोध कर सकते हैं। सरकार चाहे तो आसानी से इस काम पर रोक लगा सकती है। सरकार किसानों और पानी के व्यापारियों को उचित दंड भी दे सकती है। अगला है प्रश्न संख्या चार, ऐसा क्यों है कि ज़्यादातर निजी अस्पताल और निजी स्कूल कस्बों या ग्रामीण इलाकों की बजाय बड़े शहरों में ही हैं? तो आंसर लिखेंगे, प्राइवेट कंपनियों का मुख्य लक्ष्य होता है कि अधिक से अधिक मुनाफा कमाया जाए। इसलिए जब कोई प्राइवेट कंपनी अस्पताल खोलती है या स्कूल खोलती है तो वह अधिक से अधिक फीस लगती है। इतनी अधिक फीस देने वाले लोग गांवों में इक्का दुक्का ही होते हैं, जबकि शहरों में ऐसे लोग बहुत आयत से होते हैं। इसलिए ज़्यादातर निजी अस्पताल और निजी स्कूल कस्बों और ग्रामीण इलाकों की बजाय शहरों में ही होते हैं। अगला है प्रश्न संख्या पाँच, क्या आपको लगता है कि हमारे देश में जन सुविधाओं का वितरण पर्याप्त और निष्पक्ष है? अपनी बात के समर्थन में एक उदाहरण दें। तो आंसर लिखेंगे, हमारे देश में जन सुविधाओं का वितरण पर्याप्त और निष्पक्ष नहीं है। बड़े शहरों के धनी रिहायशी इलाकों में सभी सुविधाएं मिल जाती हैं, लेकिन झुग्गी झोपड़ी में जन सुविधाओं का सख्त अभाव होता है।
ग्रामीण इलाकों में तो जन सुविधा के नाम पर कुछ भी नहीं होता है। आपको पब्लिक ट्रांसपोर्ट के कई साधन मुंबई और दिल्ली जैसे महानगरों में मिल जाएंगे, लेकिन यदि आप झुमरी तलैया या पतरातू की बात करते हैं तो वहाँ के लोगों को प्राइवेट गाड़ियों पर सिर्फ रहना पड़ता है। अगला प्रश्न है, अपने इलाके की पानी, बिजली और कुछ जन सुविधाओं को देखें, क्या उसमें सुधार की कोई गुंजाइश है? आपकी राय में क्या किया जाना है, इस तालिका को भरें। तो यहाँ पर तालिकाएं दी गई हैं, उसको हम इस प्रकार भरेंगे। पानी क्या उपलब्ध है? हाँ। उसमें कैसे सुधार किया जा सकता है? तो उसमें लिखेंगे अलग अलग पानी की टंकियों का निर्माण कर चौबीस घंटे की जलापूर्ति उपलब्ध कराना। बिजली, बिजली की कमी नहीं है, झुग्गी झोंपड़ियों में बिजली का कोई सार्वजनिक प्रबंध होना चाहिए। सड़क, सड़कों की व्यवस्था कहीं खराब होती है तो कहीं अच्छी होती है, सड़कों को निरम्मत, निरंतर मरम्मत जरूर होनी चाहिए। सार्वजनिक परिवहन, सार्वजनिक परिवहन अपर्याप्त हैं, बसों रिक्शा की हर रूट पर व्यवस्था होनी चाहिए। अगला प्रश्न संख्या सात है, क्या आपके इलाके के सभी लोग उपरोक्त सुविधाओं का समान रूप से इस्तेमाल करते हैं? विस्तार से बताएं। आंसर लिखेंगे, हाँ, निष्पक्ष रूप से हमारे इलाके में जन सुविधाओं का समान रूप से इस्तेमाल करते हैं तथा कहीं कोई भी किसी भी चीज़ की आपूर्ति कम लगे तो इलाके के नगर निगम के अधिकारी को सूचित किया जाता है। अगला प्रश्न संख्या आठ है, जनगणना के साथ साथ कुछ जन सुविधाओं के बारे में भी आंकड़े इकट्ठा किए जाते हैं। अपने शिक्षक के साथ चर्चा करें कि जनगणना पर का काम कब और किस तरह से किया जाता है। तो आंसर लिखेंगे, जनगणना का कार्य सरकारी कर्मचारी द्वारा किया जाता है। जनगणना प्रत्येक दस वर्ष के पश्चात की जाती है। यह कार्रवाई प्रत्येक व्यक्ति के घर घर जाकर की जाती है, जिसमें यह पता लगाया जाता है कि घर में कुल कितने सदस्य हैं, उस जगह की जनसंख्या कितनी है, महिलाएं, पुरुषों, बच्चों की संख्या का अनुपात क्या है, जिस भी प्रकार की सुविधाएं सरकार द्वारा दी जाती हैं उसकी लोगों तक कितनी पहुंच है। अगला है प्रश्न संख्या नौ, हमारे देश में निजी शैक्षणिक संस्थान, स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय, तकनीकी और व्यावसायिक प्रशिक्षण बड़े पैमाने पर खुलते जा रहे हैं। दूसरी तरफ सरकारी शिक्षा संस्थानों का महत्व कम होता जा रहा है। आपकी राय में इसका क्या असर हो सकता है, चर्चा कीजिए। तो आंसर लिखेंगे, हमारे देश में निजी शैक्षणिक संस्थान खुलते जा रहे हैं जबकि सरकारी शिक्षा संस्थानों का महत्व कम होता जा रहा है। आने वाले समय में इसका असर यह होगा कि शिक्षा बहुत अधिक महंगी हो जाएगी, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे निजी शैक्षणिक संस्थान की ओर बढ़ रहे हैं, जिसके कारण गरीब लोग इससे वंचित हो जाएंगे। वे पहले से ही बच्चों को मुश्किल से पढ़ा पाते हैं। शिक्षा से वंचित होने के कारण समाज में सामाजिक आर्थिक अंतर बढ़ता जाएगा और जो समाज में टकराव का कारण बनेगा। इस प्रकार छात्रों, आज का ये चैप्टर कंप्लीट होता है। और हाँ, यदि आपको ये पीडीएफ डाउनलोड करना है तो हमारे वेब वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वेबसाइट का लिंक दिया गया है। उस वेबसाइट पर जाकर के आप इस पीडीएफ को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं और उस वेबसाइट पर क्लास फिफ्थ से टेंथ तक का कंप्लीट एनसीईआरटी सॉल्यूशन दिया गया है। आप वहां पर और भी ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और हाँ छात्रों, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में।